A very very good morning friends. Welcome to your YouTube channel Be Positive. Myself Vatsika and very very happy Sunday. <laughs> आज संडे है, अ, तो आज का डे बहुत ही रिलैक्सिंग होगा, तो आइए एंजॉय करते हैं। थोड़ा सा World Tour कर लेते हैं क्योंकि हमारा काम है आपको <laughs> मूव ऑन कराते रहना। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। इसके पहले हमारा प्रोग्राम, अ, लोकेशंस पे 5 लोकेशंस ऑफ द, अ, वर्ल्ड आता था, ऑफ द डे आता था। अभी ये इसमें थोड़ी सी चेंजिंग की गई है। अ, Location of the Day होगा। इसमें हम जो भी न्यूज़ में बहुत ही प्रोमिनेंट location होगी डे बाय डे या फिर अल्टरनेट डे पे, वो हम आपके साथ ए टू जेड उससे related facts and points discuss करेंगे। जो भी फेमस चीज़ें होंगी, मीन्स ऑल ओवर एक, अ, व्यू लेंगे, एक नॉलेज लेंगे, वहाँ से जानेंगे। तो हम स्टार्ट करेंगे एक बहुत ही, अ, सिटी ब्यूटीफुल नाम से जो जाना जाता है, अ, जगह, अ, चंडीगढ़ से। तो आइए देखते हैं। या let's do world tour. Where to go today. तो इसमें है चंडीगढ़। तो सबसे पहले तो आप, अ, ये जानिए कि चंडीगढ़ है कहाँ, ठीक है। तो ये है हरियाणा एंड ये है पंजाब, और इन दोनों की, इन दोनों के मतलब टच में, अ, एक यूटी या एक पर्टिकुलर, अ, रीजन जो एग्जिस्ट करता है जिसका नाम है चंडीगढ़, ठीक है। इसका थोड़ा सा क्लोज़र व्यू हम लेंगे तो हमें अच्छे से पता चलेगा। See, this is Punjab, this is the, uh, northern part of India's, uh, image, and this is Haryana, and you can see very clearly this is the round part, light green, वो है हमारा चंडीगढ़, ठीक है। जो कि, अ, हरियाणा के पंचकुला को और, अ, पंजाब के, अ, दो तीन, अ, क्षेत्र हैं, अ, मोहाली हो गया और, अ, जीरा, अ, कन करके हो गया, ठीक है। ऐसे क्षेत्र से ये मतलब अटैच्ड है जिसे हम कहते हैं। और आइए इसके बारे में और भी चीज़ें जानते हैं। तो सबसे पहले हम इसका एक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं अबाउट चंडीगढ़, ठीक है। तो न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में ये था कि चंडीगढ़, अ, फार्मास्यूटिकल एक जो यूनिवर्सिटी है, अ, वो एक फर्म है, उसमें गुप्ताज, गुप्ता ब्रदर्स हैं दो, अ, ठीक है, दो भाई हैं जो, जिन्होंने उसे, अ, फाउंड किया था। और अभी वो ऐसे बहुत ही इल तरीके से, इल प्रैक्टिसेस के थ्रू वो वहाँ पे, अ, धन इकट्ठा कर रहे हैं, मनी रेज कर रहे हैं और उसे अलग-अलग मतलब पर्सनल एनरिचमेंट में लगा रहे हैं। तो न्यूज़ यही थी, न्यूज़ बहुत इतनी खास नहीं थी। तो न्यूज़ थोड़ा सा हम डिस्कस कर लिए, इसके बाद हम देखते हैं चंडीगढ़ के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहली और प्रोमिनेंट बात है कि ये first plan city of India है, जिसे एक प्लानिंग के थ्रू बनाया गया है। आर्किटेक्ट इसके रहे हैं फ्रेंच, रहे हैं ली कार्बूजियर जिनका नाम है। और ये एक यूटी है यानी यूनियन टेरिटरी है। आप हमें बताइएगा कि प्रेजेंट टाइम में कितने स्टेट एंड कितने यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। ये यूटी है, ये प्लेस क्यों इतना प्रोमिनेंट है? इसीलिए कि ये एक यूटी है और इसके साथ साथ ये capital of two very prominent state of North India, Haryana, जो कि एग्रीकल्चरी एंड पंजाब बोथ बहुत ही रिच हैं, बहुत ही स्पेशल जगह रखते हैं, ठीक है। नेम इसका चंडीगढ़ क्यों पड़ा? गढ़ मतलब किला होता है, चंडी माता का मंदिर है, तो चंडी का किला, फोर्ट ऑफ चंडी, उसके नाम पे चंडीगढ़ नाम पड़ा इसका। फेमस है ये किन किन चीज़ों के लिए? ओपन हैंड मॉन्यूमेंट, यानी कि अगर हम इसकी टूरिज्म साइट की बात करें, सुखना लेक है बहुत फेमस, हमेशा न्यूज़ में होती है, जो भी आते हैं पक्षी प्रवास करके यहाँ पे शरण लेते हैं पर्टिकुलर मौसम में। और नेक चंद रॉक गार्डन है यहाँ पे, इंटरनेशनल डॉल म्यूजियम है, ठीक है। आइए एक एक करके हम उनका व्यू भी लेते हैं। तो इससे पहले हम जानते हैं ग्रिड व्यू, ठीक है। ये एक ग्रिड व्यू है, इसमें आप देखिए ग्रिड्स बनी हुई हैं। ये एक आपको ये देख के ही फिजिकली लग रहा होगा कि कितने प्लानिंग के थ्रू बना है। बहुत ही मतलब कि रोड्स जो हैं, जो हम पढ़ते थे कभी भी हड़प्पा सिविलाइजेशन वगैरह में, रोड्स जो हैं बहुत ही बैलेंस्ड वे में हैं और उनकी लेंथ और जो भी है विड्थ वो सब एक बहुत ही इक्वल पोस्चर पे रखा हुआ है। और कहते हैं कि ली कार्बूजियर जो इसके आर्किटेक्ट हैं उन्हें थर्टीन नंबर वो थोड़ा सा अनलकी मानते थे, तो थर्टीन नंबर का सेक्टर नहीं है यहाँ पे, और सारे ये सब सेक्टर्स में डिवाइड है, आपको दिख रहा होगा। लेट मी क्लियर, ये देखिए, ठीक है, ये आपको दिख रहे होंगे नंबर्स पड़े हुए हैं जगह जगह पे, अलग-अलग सेक्टर्स में डिवाइड, जो कि बहुत ही सेक्टर्स में डिवाइड करने का मतलब ये होता है एडमिनिस्ट्रेटिवली वो बहुत अच्छा हो जाता है, हम उसका लुक आफ्टर बहुत अच्छे से कर सकते हैं, बहुत ही बैलेंस में में वे में वहाँ पे सारी चीज़ें हम परस्यू कर सकते हैं, सारी सारे लॉ एंड आर्डर, सारी सर्विसेज, और एक छोटे से लेके बड़े सभी तबकों तक वो बहुत ही जो भी सर्विसेज होती हैं गवर्नमेंट की वो आसानी से पहुंच जाती हैं एक प्लानिंग के थ्रू अगर हम सिटी का निर्माण करते हैं तो, या किसी भी चीज़ का, ठीक है। अब आइए देखते हैं इसके जो भी टूरिज़्म प्लेसेस हैं। तो ये ओपन हैंडेड मॉन्यूमेंट है जो बहुत फेमस है। इसका व्यू कुछ इस तरीके से है, ये देखिए एक पाम का निशान बना हुआ है।
ठीक है, ये एक मोन्यूमेंट के तरीके यूज़ किया गया है, मतलब मोन्यूमेंट का रूप दिया गया है। ये टूरिज्म साइट है बेस्ट। सुखना लेक, ये देखिए यहाँ पे अलग-अलग तरीके की नाव प्रतियोगिता भी की जाती है। And the marvellous view is the mountainous view, ठीक है, जो कि मतलब एक लैप ऑफ नेचर में है, तो एक बहुत ही अलग आनंद देता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे जाके बोटिंग <laughs> एंड इन सब चीज़ों का आनंद ले सकते हैं। नेक्स्ट है Nek Chand rock garden, this is very marvellous. ये देखिए यहाँ पे पत्थर, एक मिनट, किस तरीके से ये कलरफुल स्टोन्स को ऐड कर करके ये इस तरीके का आर्किटेक्चर बनाया गया है ह्यूमनाइड। और ये वहाँ पे ये भी एक्चुअली क्या है, रॉक के ही बने हुए ह्यूमनाइड पोस्चर्स हैं। और ये वहाँ पे जो रॉक गार्डन में एक वाटरफॉल है उसका व्यू है। और बाकी आप देखेंगे तो ये खुद नेक चंद जी हैं, ठीक है, जिनको भी स्टोन के थ्रू ढाल के बनाया गया है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे इंटरनेशनल डॉल म्यूजियम की, जो कि all time and all age favourite होता है। देखिए कितने सुंदर तरीके से ये बनाया गया है। बहुत सारी इमेजेस हैं, आप वहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगी कि पर्सनली जाके, फ़िलहाल अभी तो ओमिक्रॉन का टाइम चल रहा है, लेकिन आप जाइएगा, विजिट करिएगा and you will enjoy. Okay, तो ये रहा सब कुछ चंडीगढ़ के बारे में। आई होप कि इसके अलावा आपको बहुत कुछ विशेष जानने की ज़रूरत नहीं होगी। और फिर न्यूज़ में जिस तरीके से आएगा हम इसके कुछ और पॉइंट्स को लेके भी डिस्कस करेंगे। एंड तब तक के लिए बाय बाय।